एक्षिल्य यह रिसंटली जो मैंने वर्दे स्क्रैब्बुक अप्लोड करें थी यह वही वाले स्क्रैब्बुक है और इस वीडियो में हम सिर्फ बेस बनाना सीखेंगे जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है सेहीं यही बैस मैं आपको बना कर बताऊंगी और इसके लि चैनल को सुस्क्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बैल को अन कर लेना तो चले शुरू करते हैं आज का वीडियो लेट्स गैट स्टाड़ेड उससे परदर मैं आपको छोटा सा बता देती हूं कि मैंने आपके क्या क्या चीज़ें यूस करें हैं जो कि आपके वीडियो चीज़ें लेनी है 300 GST की या फिर जिसकभी आपको बेस बताना है बनाना है जैसे की गोल्ड यूस करते हैं कुछ लोग मिरर कार्ट स्टोक ताफो भी यूस कर सकते हैं और हमें यहां पर इसे जो कार्ट बोर्ड है सिसके पर सिसे पेस्ट करना है मैंने यहां पर हॉर सारी टेप यूज करें और यहां पर थोड़ा थोड़ा गैप छोड़ा रखाया आप देख सकते हैं फोल्ड होने की जगे पर यह चोड़ना बहुत ज़रूरी है वरना आपका पेपर क्रैक हो सकता है तो मैंने पहले किनारों को सारों को स्कोर कर लिया है फिर उसकी बाद मै पेस्टल शीट उसे यहां पर लगा रहे है और मैंने यहां पर स्कोरिंग टूल को की हल्प से इस वाले गैप को फिल करा है पहले फैविक और फिर पेपर को प्रेस करा है ताकि वह इस जो गैप है इसमें अच्छे से स्टिक हो जाए कुछ इस तरह के से ताकि हमारा जो एल पेपर्स यूज करने वाले हूं जिसमें से कुछ ऐसे भी हैं जो कि मैने पर्चेस करें हैं बर जो थीम इसका है पिंग कलर वाला वह सारे मेरे पर्सनल पेपर्स हैं जो कि ग्लॉसी हाई क्वालिटी के लैमिनेटेड शीट से अगर आप उन्हें पर्चेस करना चाहते हैं अब यहां पर इसके लिए बाइंडिंग मैथर आपको बताने वाले हैं कैसे आपको इसमें पेपर्स एड़ करने हैं इस तरह से मैंने पेपर्स शीट ली है उसे 11 cm पर मार्क कर लिया है और फिर 33 cm की स्ट्रिप्स कट करी हैं इस तरह से फोल्ड करा हैं जैसे कि आप वीडि पेपर्स बनाने हैं तो मैंने इस तरह से फोल्ड करके 3 स्टिप्स बनाई हैं जहां पर हम 6 पेज एड़ कर सकते हैं अभी हमें अपने स्क्रबुक में हम 1-1 cm पर मार्क कर सकते हैं पहले इस चरह पर और 1 cm के गैप पर इन तीनों को स्टिक कर देना है जैसे कि हमारा जो बेस इस ता उसका मेजर्मेंट था 17 & 23 cm तो यह पेपर को मैंने 16 & 22 cm पर मार्क करने के बाद जो भी एक्स्ट्रा पार्ट था उसे अंदर की साइड इस तरह से फोल्ड कर लिया है और इसी तरह से मैं सारे एफोर्टाइस के पेपरों को रिसाइज करके इस तरह से स्टिक कर दे र तो यहां पर हमने सारे एक साइड तो एफोर्टाइस के पेपर को रिसाइज करके अटैच कर दिया है अब जो दूसरे साइड है वहां पर हम पैटन पेपर या फिर इस तरह से कटिंग करे हुए 16 & 22 cm के पेपर को स्टिक करेंगे तो बीच वाला जो है वो खुला रह जिसके हम इसे बाढ़ सकते हैं तो स्टार्टिंग में जिन पेपर का जिक्र कर रहे थी में यह वही वाले पेपर हैं यह बहुत ही अच्छी क्वालिटि के लामिनेड़िट पीपर है चुकि आपको कहीं और नहीं मिलेंगी और अगर आपको यह यूस करने हैं तो आप मेरे स्टोर से से पर्चेस कर सकते हैं फिलाल मैं उससे कुछ भी सेल लेंग कर रही हूँ बढ़ हाँ एक बार अगब आप वहाँ पर मैसेज करते हैं और अवैलिबिली हुई इसकी तो मैं आपको ज़रूर सेंड कर सकती हूँ तो यहाँ पर मैंने इसे ट्रैकी टेप की मदर से 6 mm वाली ट्रैकी टेप है इसकी हल्प से इसे सारी तरफ स्टिक कर दिया है ग्लू का मैंने यूज नहीं करा है क्योंकि फैरिकॉल जो है वो इस लैमिनेटर शीट के पर स्टिक हो जाता है और इसका पूरा ग्लॉसी और क्लासी लुक है वो खराब हो जाता है तो इस तरह से हमने अपने बेस को प्रिपेर करा है आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और समझ में आया होगा अभी इसमें जो है कार्ट्स एड़ करने है फोटोग्राफ्स एड़ करने है इस तरह के टैक्स शी ही अपलोड करूं यानि कि इसे फिर से रिक्रियेट करूं और इसके कार्ट्स का टुटोरियल प्रिपेर करूं तो उसके लिए आपको इस वीडियो को इतने सारे लाइक्स और व्यूस देने होंगे जिससे की मुझे मजबूरन इसका सेकिंड पार्ट बराना पड़े बहुत ज्यादा च्छा है परस नहीं मुझे भी पहुत पसंद आया है इस तरह से हमारा इसक्राबो का भी इस कंप्लीट होता है बड़े ही सिंपल और इसे मैंथर से एंड आपको वीडियो पसंद आया होगा और आप ज़रूर से लाइक करेंगे शेयर करेंगे और चैनल को देखना ज़रूर उसे और इस तरह से मारे चैनलों को सपोर्ट करते रहे है थाकि मैं अच्छे च्छे नए हैंड में स्क्राब बुक के वीडियो और टुटोरियल अपलोड करते रहे हैं वीडियो को लास तक देखने है फैंक्यो सो मच मिलेंगे है अपने अगले वीडियो बाइयो है